आजकल इंटरनेट पर हम बहुत सारी चीज़ें सर्च करते हैं एंड बहुत सारे काम भी करते हैं, जैसे ऑनलाइन ट्रांजैक्शंस, डाउनलोड एंड अलग अलग वेबसाइट पे साइन इन करने के लिए हम अपने पर्सनल डिटेल्स को भी शेयर करते हैं। लेकिन इंटरनेट पर अपने पर्सनल डिटेल्स को शेयर करना बहुत ही डेंजरस होता है। तो अपने दिए गए डेटा को सिक्योर करने के लिए हमारे पास एक बहुत ही ईजी सॉल्यूशन है, जिसका नाम है VPN। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी अपने कंप्यूटर एंड स्मार्टफोन में आप कैसे VPN को यूज कर सकते हैं। तो देखते रहिए इस वीडियो को। हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है Aditi, welcome back to Codinginspiration channel. तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले जान लेते हैं VPN क्या होता है और VPN को हम क्यों यूज करते हैं। VPN का मतलब होता है Virtual private network. इसके हेल्प से आप अपने कंप्यूटर के आईपी एड्रेस को चेंज करके किसी दूसरे कंट्री के आईपी एड्रेस को यूज कर सकते हैं। इसका ये एडवांटेज होता है कि आप अपने कंट्री में किसी भी ब्लॉक वेबसाइट को ईजिली एक्सेस कर सकते हैं। आइए एक सिंपल एग्जांपल से समझते हैं VPN काम कैसे करता है। तो फ्रेंड्स, जब हम अपने कंप्यूटर या स्मार्टफोन को VPN के साथ कनेक्ट करते हैं तब वो डिवाइस एक लोकल नेटवर्क की तरह काम करता है और हम जब उस वेबसाइट को अपने ब्राउज़र में सर्च करते हैं जो हमारे कंट्री में ब्लॉक है, तब VPN अपना काम करना शुरू करता है और यूज़र के रिक्वेस्ट को उस ब्लॉक्ड वेबसाइट के सर्वर पर VPN के ज़रिए भेजता है और फिर वहां से वेबसाइट का सारा कंटेंट और इंफॉर्मेशन यूज़र के डिवाइस में दिखा देता है। एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए इंडिया में नेटफ्लिक्स जो है अभी आया है, लेकिन इससे पहले जब नेटफ्लिक्स इंडिया में नहीं था और अगर हमें नेटफ्लिक्स देखना होता तो हम इंडिया में रहकर उस VPN से कनेक्ट कर लेते हैं जिसका सर्वर मान लीजिए यूएस या यूके में है। कनेक्ट होने के बाद हम उस सर्वर के ज़रिए नेटफ्लिक्स को बड़े आराम से देख सकते हैं। ऐसे में ना ही नेटफ्लिक्स को पता चल पाता है कि वो यूज़र इंडिया में है, क्योंकि उसको लगता है कि यूज़र लोकल नेटवर्क से कनेक्ट है, यानी कि यूएस में ही वो इस वेबसाइट को एक्सेस कर रहा है। और ना ही इंडिया में जो रेस्ट्रिक्शन किए हैं उन्हें ये पता लग पाएगा, क्योंकि उनको लगेगा कि आपने वो लिंक जो है वो नॉर्मल किसी सर्वर से बनाया है जो इंडिया में ही है। इंटरनेट पे VPN यूज करने के लिए वैसे तो बहुत सारे सॉफ्टवेयर मिल जाते हैं जिनके हेल्प से आप अपने कंप्यूटर या स्मार्टफोन में VPN एक्सेस कर सकते हैं, लेकिन आज के इस वीडियो में हम कुछ फ्री सॉफ्टवेयर के बारे में जानेंगे जिनके हेल्प से आप अपने कंप्यूटर या मोबाइल में बहुत ईजिली VPN एक्सेस कर सकते हैं। तो VPN का यूज़ कैसे करना है, अब तक तो हमने VPN क्या है थोड़ी बहुत जान ली है, तो ऐसे में अब हमें जानना होगा VPN को इस्तेमाल कैसे करना है कंप्यूटर या स्मार्टफोन में।
तो आइए देखते हैं आप अपने कंप्यूटर में VPN कैसे यूज कर सकते हैं और इसकी हेल्प से आप अपने कंट्री में आसानी से ब्लॉक वेबसाइट को कैसे एक्सेस कर सकते हैं। अगर आप अपने कंप्यूटर में VPN का यूज करना चाहते हैं तब इसके लिए आपको ओपेरा डेवलपर सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल करना होगा जो बिल्कुल फ्री है। इस वेबसाइट का लिंक आपको मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आपको इस सॉफ्टवेयर को डाउनलोड करके इंस्टॉल करना है जैसे आप दूसरे सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करते हैं। इंस्टॉल करने के बाद आपको ऐप को ओपन करना होगा जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। अब इसमें आपको ऊपर की साइड में मेनू का ऑप्शन दिखेगा, उस पर आपको क्लिक करना होगा। जैसे ही आप मेनू पर क्लिक करेंगे उसके बाद आपको सेटिंग का ऑप्शन आएगा, उसके बाद आपको सेटिंग पर क्लिक करना होगा। कर, सेटिंग पर क्लिक करने के बाद आपके सामने प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी का ऑप्शन दिखाई देगा। उसे क्लिक करने पर आपको VPN का ऑप्शन दिखेगा, वहां पर आपको एनेबल VPN पर टिक करना होगा जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। ऐसा करने से आपके ओपेरा ब्राउज़र में VPN एक्टिवेट हो जाएगा। अब आप इसमें सभी ब्लॉक वेबसाइट को एक्सेस कर सकते हैं। स्मार्टफोन या मोबाइल में VPN कैसे सेट करें? अगर आप अपने स्मार्टफोन या मोबाइल में VPN सेट करना चाहते हैं तब आप इसे बड़ी ही आसानी से सेट कर सकते हैं। इसके लिए आपको अपने मोबाइल के प्ले स्टोर एंड्रॉयड या फिर ऐप स्टोर iOS से उस VPN ऐप को पहले डाउनलोड करना होगा और फिर उसे इंस्टॉल कर आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चलिए स्टेप बाय स्टेप देखते हैं स्मार्टफोन में VPN कैसे एनेबल करनी है। आपको अपने स्मार्टफोन में एक VPN ऐप डाउनलोड करना होगा जिसका नाम है टच VPN। इसको आप अपने प्ले स्टोर से दूसरे ऐप की तरह ही डाउनलोड एंड इंस्टॉल कर सकते हैं। इंस्टॉल करने के बाद आपको ऐप को ओपन करना है। जैसे ही आप ऐप को ओपन करेंगे आपको वहां से लोकेशन सेलेक्ट करने का ऑप्शन दिखाई देगा। आप वहां से अपने मनचाहा कोई भी लोकेशन सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद आप कनेक्ट पे क्लिक करें। जैसे ही आप कनेक्ट पे क्लिक करेंगे वैसे ही आपके फ़ोन में VPN एक्टिव हो जाएगा। उसके बाद आप अपने फ़ोन के ओपेरा ब्राउज़र में कोई भी ब्लॉक्ड वेबसाइट को ओपन कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में इतना ही। आई होप कि ये वीडियो आप लोग के लिए यूज़फुल एंड हेल्पफुल रहा होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.